रेगुलर नोटिफिकेशन्स के लिए सब्सक्राइब बटन और बिल आइकन को क्लिक करना ना भूलें आई जानते हैं वीटामिन्स के बारे में स्वास्त वीटामिन्स के कार्योंपर निर्भा करता है जबकि ये हमारे शरीर में बहुत कम मत्रा में पाई जाते हैं वीटामिन्स उर्जा प्रदान करने में कोई योगदान नहीं करते हैं वे भोजन में पाई जाने वारे प्रोटीन, वसा, कार्वोहइडरेट्स तता खरीजों का उप्योग करने में सहता करते हैं पोशन में प्रतियक वीटामिन का अपना महत्व है एक विटामिन का इस्थान दुसरा विटामिन नहीं ले सकता यह दपी इसके कारियों में दुसरे की अनुपस्तिती से बाधा पहुँच सकती है विटामिन्स तंतूओं के संक्रमण को रोकने में सहयता करते हैं वे शरीर में हार्मोन्स के निर्मान को तथा द्रव्यों के निकास को परभावित करते हैं यह भी सत्य है कि विटामिन्स दबाव से तथा समय समय पर वातावरण के प्रदुषण के बूरे परभाव से बचाने में मदद करने की शमता रखते हैं विटेमिन्स की कमी का प्रणाम वही होता है चाहे उनकी कमी का अस्तर कुछ भी क्यों नहों यदि कमी अधीक होती है तो लक्षण शिग्र दिखाई देते हैं और यदि कम होती है तो लक्षणों की गती धीमी होती है हमारी दैनिक भोजन में कार्बो हैड्रेट्स तथावसा की काफी मात्र होती है इन दोनों को उर्जा में परिवर्तित होने के लिए विटेमिन्स की आउशकता होती है विटेमिन्स के सभी समुह अर्थाद विटामिन A से लेकर के तक और गैनिक कमपाउंड कहलाते हैं जो टीम के साथ हमारे शरीर में रसायनिक परिवर्तनों को नियंत्रित करते हैं किसी स्थिती में जब एक या एक से अधिक विटामिन की कमी होती है तो शरीर के भीतरी अंगों की सधारन प्रक्रिया में बाधा पड़ती है जिसके परिणाम सोरुप पोशन की कमी से सम्मंधित बीमारियां उत्पन हो जाती है गंभीर कमी की स्थिती में शिख्र लाब के लिए विटामिन्स की गोलियां अथवा इंजेक्शन के रूप में लेना आती अवशक है लेकिन यदि इन सिंथेटिक विटामिन्स को यदि लंबी ओधी दख लिया जाए तो ये दुसरी समस्यां पैदा कर सकती है अतहिया हसला दी जाती है कि इन गोलियों का सेवन शिख्र ही समाप्त कर देना चाहिए तथा गंभीर से गंभीर विमारी में भी ताजा और प्रकृतिक भोजन्युक्त संतुलित आहर लेना चाहिए अगले विडियों में जानेंगे विटामिन की कमियों से कैसे बचा जाए और उनसे कैसे निप्टा जाए अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्चो तो कमेंट ज़रू करें धन्यवाद